तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों एक बार और दोबारा उत्तराखंड की क्लास लेके आए हैं और उत्तराखंड में हम भूगोल पढ़ रहे थे और भूगोल में पढ़ रहे थे वनों के बारे में। वनों के बारे में पढ़ने के बाद हमने नेशनल पार्क की सीरीज़ शुरू करी थी। नेशनल पार्क्स में हमने दो क्लासेस ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है और आज छोटे छोटे नेशनल पार्क्स बचे हैं जिनके बारे में बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा फैक्ट नहीं है, तो उन नेशनल पार्क्स को भी आज हम कंप्लीट कर देते हैं। ओके, शुरू करते हैं अन्य नेशनल पार्क जो बचे हुए थे। तो हेडिंग डालेंगे नंदा देवी नेशनल पार्क। आप लोगों को पता है, जो भी लोग हमसे जुड़े हैं, हम नेशनल पार्क्स पढ़ रहे थे, ज़्यादा बातें क्या करनी है। आज हम पढ़ेंगे नंदा देवी नेशनल पार्क, क्योंकि नेशनल पार्क की सीरीज हम कर रहे थे। जो नेशनल पार्क्स बच गए हैं उन नेशनल पार्क्स को पढ़ लेते हैं। ठीक है, नंदा देवी नेशनल पार्क्स के बारे में कुछ बेसिक सी जानकारी है जो आप लोगों को ऑलरेडी पता होनी चाहिए। क्या वो जानकारी है, उनको देखने का प्रयास करते हैं। क्या है नंदा देवी नेशनल parks? नंदा देवी नेशनल parks 1982 में बना और 1982 में बना और नेशनल पार्क्स के बाद हम तुरंत याद करते हैं 624 किलोमीटर स्क्वायर। तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? 624 किलोमीटर स्क्वायर। और जो नंदा देवी नेशनल पार्क होगा वो होगा कहाँ? तो वो होगा चमोली। ये बातें आपको याद रखनी है। नंदा देवी नेशनल पार्क्स के बारे में एक सबसे इंपॉर्टेंट बातें जो आपको याद रखनी है कि जो ये नंदा देवी नेशनल पार्क है, इसका स्टार्टिंग में नाम ऐसा ही नहीं था। पहले इसका नाम कुछ और था और प्रारंभ में इसका नाम संजय गांधी नेशनल पार्क था। ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड के किस नेशनल पार्क का नाम संजय गांधी नेशनल पार्क था, तो आप क्या बोलेंगे? Corbett sorry नंदा देवी नेशनल पार्क का old name Sanjay Gandhi national park था। ये बातें आपको याद रखनी है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं और आदमी कंफ्यूज हो जाता है और सही नहीं कर पाता। हमने क्या पढ़ा है? नेशनल पार्क 1982 में बना था, 624 किलोमीटर स्क्वायर है, चमोली में है। और यहाँ तक कि अगला फैक्ट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, नंदा देवी नेशनल पार्क का हेडक्वार्टर अगर बोलेंगे तो इनका हेडक्वार्टर होता है जोशीमठ। सेम फूलों की घाटी भी 1982 में बनता है, फूलों की घाटी का हेडक्वार्टर भी जोशीमठ में है, चमोली में है। तो ये सारी चीज़ें सेम सेम है। इसके बाद हम फूलों की घाटी को भी पढ़ेंगे तो आपका ईजी हो जाएगा और क्लियर भी हो जाएगा। तो नंदा देवी नेशनल पार्क 1982 में बना, 624 किलोमीटर स्क्वायर है, चमोली में है, हेडक्वार्टर जोशीमठ में, और इसका पुराना नाम क्या था? संजय गांधी नेशनल पार्क। बहुत अच्छा है, इतना इनफ है। इसके अलावा नंदा देवी एक पर्वत है जिसका नाम है नंदा देवी पर्वत। ठीक है, अभी मैं इसकी डिटेल पे नहीं जाऊंगा, पर्वतारोहण में इसकी डिटेल पे जाऊंगा। कौन पहली बार आरोहण किया, कौन पहली बार सफल आरोहण किया, कौन पहला प्रयास किया था, ठीक है, टिलमैन कौन है, ऑर्डेन कौन है, ये सारी चीज़ें हमको देखेंगे। फिर इसका एक लेंथी और अलग सा टॉपिक है जहाँ पे हम पर्वतारोहण पढ़ते हैं। अगर मैं अभी पर्वतारोहण के अंदर घुस गया तो ये नेशनल पार्क छूट जाएगा फिर। तो अभी हम बस वो मुद्दे करेंगे जो नेशनल पार्क से रिलेटेड हो, बाकी फैक्ट जब हम पर्वतारोहण पढ़ेंगे तो नंदा देवी के बारे में डिटेल चर्चा हम करेंगे। ओके, तो नंदा देवी जो पर्वत है ये दो है, एक है पश्चिमी एक है पूर्वी। तो मैं बात कर रहा हूँ पश्चिमी की। तो नंदा देवी पश्चिमी हमारे उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी है जिसका हाइट है अठहत्तर सत्रह मीटर। नंदा देवी की दो पर्वत श्रेणियां हैं हमारे यहाँ, एक का नाम है नंदा देवी पश्चिमी और एक का नाम है नंदा देवी पूर्वी। तो नंदा देवी पश्चिमी की जो हाइट है वो है अठहत्तर सत्रह और नंदा देवी पूर्वी की जो हाइट है वो है चौहत्तर चौंतीस। यह है पूर्वी और यह है पश्चिमी, ठीक है। आज के बाद अगर आपसे कोई नंदा देवी की हाइट पूछेगा, क्योंकि आपको पता है जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं uksssc के पेपरों में कुछ पर्वतों की हाइट पूछ ली जाती है कि त्रिशूल पर्वत की हाइट क्या है, कामेट पर्वत की हाइट क्या है। उत्तराखंड का भूगोल वाली सीरीज में मैंने ये सारी हाइटें आपको लिखाई भी है। तो दोस्तों मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि आपसे कोई पूछेगा नंदा देवी पर्वत की ऊंचाई बताओ, तो आप बोलोगे भाई कौन से वाले की बतानी है, पूर्वी की बतानी है या पश्चिमी की बतानी है। अगर वो पश्चिमी बोलेगा तो आप ये बोलना, वो पूर्वी बोलेगा तो आप ये बोलना। आप बोलना नंदा देवी की दो दो चोटियां हैं, ओके। बाकी नंदा देवी का जब आरोहण किया गया था तो बड़ा टफ था स्टार्टिंग में नंदा देवी को चढ़ना। अभी तो नंदा देवी में बहुत सारे पर्वतारोही चढ़ चुके हैं, तो इनके बारे में हम चर्चा करेंगे पर्वतारोहण वाले टॉपिक पे, अभी चर्चा करना उचित नहीं है, ठीक है। तो नंदा देवी नेशनल पार्क के बारे में हमने बेसिक सी जानकारी पढ़ ली है, मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई प्रॉब्लम हो। नंदा देवी नेशनल पार्क के बारे में एक और बात जो आपको जरूर जाननी चाहिए, अब वो बात है 1982, 88, 1988 में नंदा देवी नेशनल पार्क को, नंदा देवी नेशनल पार्क को, ठीक है, क्या किया गया था, यूनेस्को में शामिल कर दिया गया। कहाँ शामिल किया गया था, यूनेस्को में शामिल। तो क्वेश्चन आएगा नंदा देवी नेशनल पार्क बना कब, तो नंदा देवी नेशनल पार्क आपने देखा होगा 1982 में बन गया था। अगर बात आएगी इसको यूनेस्को में शामिल करने की, तो यूनेस्को में कब शामिल हुआ था, 1988 में हुआ था। ये बातें आपको याद रखनी है, बहुत अच्छा, ठीक है। तो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बहुत ज़्यादा फैक्ट नहीं थे, या संजय गांधी वाला फैक्ट याद रखना, यूनेस्को में कब शामिल हुआ था याद रखना, और नंदा देवी पूर्वी और पश्चिमी की हाइट याद रखना, ठीक है। आप जब भी उत्तराखंड के प्रीवियस पेपर देते हैं तो आप लोगों को एक चीज़ मैं बताऊं, एक बात मैं बताऊं कि प्रीवियस पेपर में कथन बहुत ज़्यादा आते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन आपने देखे होंगे, पेपर देखे होंगे कि स्टेटमेंट पूछे जाते हैं कि ये स्टेटमेंट किसका है, ये किसने बोला था। इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पेपर में बनते हैं। एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शायद आप बच्चों को कम पता होगा, ठीक है, मतलब कई बच्चों को तो पता होगा पर कुछ बच्चों को नहीं पता होगा, जो मैं अभी तक बताने वाला हूं आपको। और वो फैक्ट है एडमंड हिलेरी का, वो स्टेटमेंट है एडमंड हिलेरी का। एडमंड हिलेरी, आप में से तो कई बच्चों को ये भी पता नहीं है एडमंड हिलेरी कौन है, बताओ, है? पता है आप लोगों को? सोचो अगर आपको ये पता नहीं है तो आपकी तैयारी अभी कमजोर है, अभी आप नए नए स्टूडेंट हैं और आपको ये बातें पता होनी चाहिए। एडमंड हिलेरी, एडमंड हिलेरी वो व्यक्ति है जो पहली बार एवरेस्ट पे चढ़े थे।
ठीक है, एवरेस्ट पे पहली बार कौन चढ़े थे? एडमंड हिलेरी चढ़े थे, और इनके साथ एक और व्यक्ति था जिनका नाम था तेंजिंग नोर्गे। क्या नाम था उनका? तेंजिंग नोर्गे। ठीक है, तो ये दोनों व्यक्ति है, एक नेपाली था, एक न्यूजीलैंड का था, तेंजिंग नोर्गे। बाकी इन्होंने भारत की नागरिकता ले ली थी जो नेपाल वाले थे। तो एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे वही व्यक्ति जो पहली बार एवरेस्ट पे गए थे, तो दोनों क्या है? पर्वतारोही होंगे। ये बात क्लियर है। एवरेस्ट का पुराना नाम क्या है? एवरेस्ट जो चोटी है, एवरेस्ट का जो ओल्ड नेम है, एक्स्ट्रा फैक्ट लिख लिया करो मेरे से, जो भी मैं आपको पढ़ाता हूँ मैं एक्स्ट्रा फैक्ट आपको जो बताता रहता हूँ आप इनको जरूर नोट कर लीजिएगा। मेरे में और टीचरों में यही फ़र्क है कि और टीचर फैक्ट टू फैक्ट लिखा के आगे चले जाते हैं, बट मैं आपको कहीं ना कहीं से उनको कनेक्ट करने का प्रयास करता हूँ। ऐसा प्रयास नहीं करता हूँ, वो पढ़ाते पढ़ाते अगर याद आ जाता है तो मैं करवा देता हूँ। ऐसा मैं ज़बरदस्ती लिंक नहीं कराता चीज़ों को, बट वो पढ़ते पढ़ते कोई बात अगर आ गई तो मैं उसको लिखा देता हूँ यहीं पे कि एक साथ ही याद हो जाएंगी। और आप भी ऐसा ही करें, आप किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स बना रहे हैं वट एवर, फर्क नहीं पड़ता है, एक्स्ट्रा फैक्ट को आप साइड में पेज के लिख लिया करो, गोले के अंदर बंद कर दिया करो, आप जब रिवाइज करोगे तो आपको वो फैक्ट भी याद हो जाएगा। और समटाइम ऐसा होता है कि रियल डाटा पेपर में नहीं आता और जो हमने एक्स्ट्रा फैक्ट में पढ़ा था वो एग्जाम में आ जाता है, क्योंकि एट the end हम सबका गोल क्या है? सिलेक्शन लेना, तो ध्यान रखें, ठीक है। एक रील है ना कि हम सबका मकसद है टीम टमाक टमडम, तो हम सबका मकसद है सिलेक्शन पाना। तो एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति हैं। और एवरेस्ट का जो पुराना नाम था वो बताना चाहता था मैं, वो था चोटी 15। क्या था? चोटी 15, चोटी 15, 15 बोले तो चोटी 15। नेपाल में इसको सागर माता के नाम से भी जाना जाता है, वो अलग बात है, हम पढ़ेंगे पर्वतारोहण में। बट इसका ओल्ड नेम क्या था? चोटी 15। और उसके बाद एवरेस्ट का नाम एवरेस्ट किसकी वजह से पड़ा? तो जॉर्ज एवरेस्ट की वजह से पड़ा। जॉर्ज एवरेस्ट, जॉर्ज एवरेस्ट एक व्यक्ति है, इन्होंने सबसे पहले एवरेस्ट का सर्वेक्षण किया था, एवरेस्ट चोटी को नापा था, इसीलिए इनके नाम से बाद में उसका नाम पड़ गया था जॉर्ज एवरेस्ट। ये जॉर्ज एवरेस्ट आदमी हमारे उत्तराखंड के, उत्तराखंड के देहरादून के मसूरी नामक जगह पर रहता था। इसका कॉटेज भी है वहां पे, वहां पे घर भी है इसका, मसूरी में रहता था, इसीलिए लोग घूमने भी जाते हैं एवरेस्ट पॉइंट। अगर क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड में एवरेस्ट पॉइंट कहाँ है, उत्तराखंड में एवरेस्ट पॉइंट कहाँ है, ऐसा पॉइंट बन गया उत्तराखंड में एवरेस्ट पॉइंट कहाँ है, तो आप क्या बोलोगे साहब उत्तराखंड में एवरेस्ट पॉइंट मसूरी में है। अगर आप गए हैं तो बेहतरीन, अगर आप नहीं गए हैं तो आप जाइएगा। तो हमने ये मोटा मोटा पढ़ लिया है, अगर मैं इसके अंदर घुसूंगा तो मैं टॉपिक से दूसरी जगह चले जाऊंगा, बट मैं वापस आता हूँ अपने टॉपिक पे। मेरा मुद्दा था एडमंड हिलेरी। मेरा मुद्दा क्या था? मेरा मुद्दा था एडमंड हिलेरी। एडमंड हिलेरी को कौन था मैं तुम्हें यह समझाना था, तो मैंने बताया एवरेस्ट पे तेंजिंग नोर्गे के साथ जाने वाला पहला व्यक्ति था। फिर एवरेस्ट की बात आई तो मैंने एवरेस्ट का पुराना नाम बता दिया। तो एवरेस्ट का पुराना नाम ये था, तो ये क्यों पड़ा मैंने ये भी बता दिया। ये कौन है, ये भी उत्तराखंड में रहता था, तो हमारे एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, तो मैंने बता दिया कहाँ रहता था, कहाँ पे इसका घर है, क्या है। तो आपके टॉपिक से ही, आपके सिलेबस से ही, आपके सब्जेक्ट से ही लिंक अप करूंगा। ऐसा नहीं कि हम पढ़ कुछ रहे हैं और कहीं और के लगा रहे हैं, ये नहीं करेंगे।
पढ़ाऊंगा वही जो आपके सिलेबस के लिए योग्य हो, आपके पेपर में आने योग्य हो, आप भरोसा करेंगे और चीज़ों को याद करेंगे। मेरे दोस्तों, सर आप एडमंड हिलेरी के बारे में जो पॉइंट बताना चाहते हैं वो बता दो, तो मैं वो बताना चाहता हूँ। तो एडमंड हिलेरी कौन है ये आपको पता चल गया, और इनका एक कथन है, ये कथन आप लोगों को कम को पता होगा, आप नोट कर लीजिएगा। नंदा देवी, ठीक है, भारत के लिए पर्वतारोहण के क्षेत्र में ईश्वर का दिया वरदान है। ठीक है, तो ऐसा किसका कथन है कि नंदा देवी पर्वतारोहण के क्षेत्र में भारत के लिए ईश्वर का दिया गया वरदान है। ये नॉर्मल क्वेश्चन आएगा, नंदा देवी को किस पर्वतारोही ने ईश्वर का दिया गया वरदान माना, ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा। या किस पर्वतारोहण ने साहसिक कार्यों या साहसिक खेलों के लिए, पर्वतारोहण को एडवेंचरस एक्टिविटीज में आता है ना, एडवेंचरस एक्टिविटी साहसिक खेल, पर्वतारोहण एडवेंचरस एक्टिविटीज में आएगा ना साहसिक खेल। तो क्वेश्चन आएगा किस पर्वतारोही ने नंदा देवी को आरोहण को साहसिक खेलों में भारत को दिया गया ईश्वर का एक वरदान माना है, और ऐसे स्टेटमेंट एग्जाम में आते हैं जो कि कम बच्चों को पता रहता है। तो अब आपको पता चल गया कौन है। बाकी ये चीजें बता दी गई है, who is Edmund Hillary, ये सारी बातें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो मुझे नहीं लगता अभी मेरे किसी भाई बहन को कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, ये सारी बातें मैंने यहाँ पे लिख दी है और ये बातें आपको याद भी हो गई। नंदा देवी नेशनल पार्क कब बना था, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, क्या क्या चीज़ है, पहले इसका नाम क्या था, अब इसका नाम क्यों पड़ गया है, तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। यूनेस्को में कब शामिल हुआ ये भी मैंने आपको बता दिया है 1980। यहाँ तक किसी भी दोस्त को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपने ये सारी चीज़ें नोट कर ली होगी और नोट करने के बाद कॉपी बंद नहीं करनी है, इन चीज़ों को रिवाइज करना है। और उम्मीद करता हूँ कि आप कहना मान। मेरे दोस्तों थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं और एक नेशनल पार्क और पढ़ने का प्रयास हम करते हैं। जो अगला नेशनल पार्क हम पढ़ेंगे उस नेशनल पार्क का नाम होगा गोविंद नेशनल पार्क। क्या होगा उसका नाम? उसका नाम होगा गोविंद नेशनल पार्क। ये बात भी आप ध्यान दें। अगला नेशनल पार्क जो है हमारे पास वो है गोविंद नेशनल। गोविंद नेशनल पार्क छूट गया था जिसको हम पढ़े नहीं। अब गोविंद नेशनल पार्क भी पड़ता है आपका उत्तरकाशी में। यूके आई लिख देता हूँ मैं उत्तरकाशी को यूके, ठीक है। आप यूके को उत्तराखंड मत समझना कि नहीं, गोविंद नेशनल पार्क उत्तराखंड में जगह तो बता ही नहीं रहा है। वह गोविंद नेशनल पार्क उत्तरकाशी में, ये बातें आपको ध्यान रखना। गोविंद नेशनल पार्क की अगर मैं बात करूं तो क्या ये बात कर सकता हूं कि गोविंद नेशनल पार्क 1980 में बन गया था। और गोविंद नेशनल पार्क का जो एरिया है वो चार सौ बहत्तर किलोमीटर स्क्वायर है, चार सौ बहत्तर किलोमीटर स्क्वायर। गोविंद नेशनल पार्क के बारे में हमने एक बात पढ़ी कि गोविंद नेशनल पार्क 1980 में बन गया था और गोविंद नेशनल पार्क चार सौ बहत्तर किलोमीटर एरिया का एरिया क्षेत्र इसमें है। और गोविंद नेशनल पार्क कहाँ है? उत्तरकाशी।
गोविंद के बारे में तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को कुछ बताना पड़ेगा, आप लोग बड़े समझदार हैं। अगर गोविंद शब्द की मैं चर्चा करूं कि वाई गोविंद, तो ये गोविंद जो नाम पड़ा है ये पड़ा है जीबी पंत के नाम से। जीबी पंत, गोविंद बल्लभ पंत जी के नाम से इसका नाम गोविंद नेशनल पार्क, गोविंद नेशनल पार्क पड़ा है। गोविंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, गोविंद पर्यावरण हिमालयी संस्थान भी है, गोविंद उच्च स्तरीय प्राणी संस्थान भी है। तो गोविंद बल्लभ पंत के नाम से पता नहीं क्या क्या है। गोविंद बल्लभ पंत के नाम से हमारे पौड़ी गढ़वाल में एक घुड़दौड़ी में इंजीनियरिंग कॉलेज भी है। तो जीबी पंत के नाम से उत्तराखंड में बहुत सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेगी। और बहुत सारी चीज़ें तो मैंने अभी रिवाइज भी कर दी है। Govind wild life sanctuary, Govind national park, Govind Ballabh Pant उच्च हिमालयी पर्यावरण संस्थान कटारमल कोसी, गोविंद बल्लभ पंत उच्च हिमालयी संस्थान नैनीताल में भी है। पता नहीं क्या क्या है। मैं बोल रहा हूँ गोविंद बल्लभ पंत जी के नाम से पौड़ी में भी एक इंजीनियरिंग कॉलेज है घुड़दौड़ी वाला। तो ये वही है गोविंद बल्लभ पंत जी। कभी उत्तराखंड के महान व्यक्तित्वों की सीरीज चलाएंगे तो आपको बताएंगे पर्टिकुलरली कि कौन महान व्यक्ति क्या काम किए थे। बट इनके बारे में अगर मैं तुम्हें बताऊं तो गोविंद बल्लभ पंत पर 1965 में डाक टिकट भी जारी किया गया था, ये भी बात आपको याद रखनी है। गोविंद बल्लभ पंत वही व्यक्ति है जो उत्तर प्रदेश के पहले सीएम थे। उत्तर प्रदेश के पहले सीएम यही बने थे और अभी भी उत्तर प्रदेश के सीएम एक उत्तराखंडी है, योगी आदित्यनाथ जी। गोविंद बल्लभ पंत उत्तराखंड के एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं, एकमात्र ऐसे व्यक्ति, गोविंद बल्लभ पंत उत्तराखंड के एकमात्र ऐसे व्यक्ति है मेरे दोस्तों जिनको क्या मिला है साहब, आप बोलोगे जिनको भारत रत्न मिला है। और भारत रत्न कब मिला इनको? उन्नीस सौ सत्तावन में मिला। जहां तक मेरी जानकारी है इन पे 1988 में भी डाक टिकट जारी हुआ था, क्रॉस चेक कर लीजिएगा, दो बारी डाक टिकट इन पे जारी हुआ था, या क्रॉस चेक आप कर लीजिएगा। तो गोविंद बल्लभ पंत अपने लिए एक बहुत फेमस पर्सनालिटी रहे अपने जमाने में। पेशे से ये वकील थे, बाकी जवाहरलाल नेहरू के साथ ये हर एक एक्टिविटीज़ में एक्टिव रहे। भारत के होम मिनिस्टर भी ये बने थे। जवाहरलाल नेहरू जी के बचाने के चक्कर में इन्होंने पत्थरें भी खाई थी, जनता की चोटी भी खाई थी, अल्मोड़ा जेल में भी बंद रहे, उसके बाद अहमदनगर जेल में भी बंद रहे क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान। तो एक बहुत बड़ी शख्सियत रही है गोविंद बल्लभ पंत जी की। बाकी जब कभी भारत के महान व्यक्तित्व पढ़ेंगे वहाँ पे इन पे डिटेल चर्चा करेंगे, क्योंकि अभी हम इन पे डिटेल चर्चा नहीं कर सकते हैं। हम तो गोविंद नेशनल पार्क्स पढ़ रहे थे और वहाँ पे पढ़ते पढ़ते आ गया तो हमने इन पे डिस्कस कर दिया है, ज़्यादा बात नहीं। तो मुझे लगता है इतनी सी बात आपके लिए मोर देन इनफ है, और ये बातें आपको पता होनी चाहिए। तो ये बात थी गोविंद नेशनल पार्क के बारे में। और गोविंद नेशनल पार्क के बारे में जो भी बातें आपको बताई है ये सारी की सारी बातें आपको याद हो जानी चाहिए, सारी के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट। किसी को कोई प्रॉब्लम, किसी को कोई दुख तकलीफ होगा तो आप बता दीजिए, मुझे नहीं लगता कि किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। ठीक है, तो मेरे को थोड़ा सा इमरजेंसी काम आ गया, मुझे जाना तो बनानी तो पूरी और भी वीडियो थी, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं तुरंत वीडियो अपलोड करके दूसरी वीडियो भी अपलोड करूँ, बट मैं जा रहा हूँ इमरजेंसी में। कि मैंने आपको बताया है कि आप सोचते होंगे कि जैसे यूट्यूब के टीचर होते हैं, उन्होंने बच्चे बैठाए होते हैं, कोई पीपीटी बनाता है, कोई कुछ करता है, कोई रिकॉर्डिंग, कोई एडिटिंग, कुछ समथिंग कुछ। आपने देखा मैं रिकॉर्डिंग भी समथिंग वो एडिटिंग भी कुछ नहीं करता हूँ, जैसे पढ़ाता हूँ वैसे ही अपलोड कर देता हूँ। कि मेरे पास इतना इक्विपमेंट नहीं है, मेरे पास सब कुछ नॉर्मल है और मैं भी आप लोगों के जैसे एक स्टूडेंट हूँ। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं ये करो वो करो वो करो, मैं अकेला कैसे कर सकता हूँ, सारी चीज़ अकेला पॉसिबल नहीं पा रही है। मैं भी आप लोगों के जैसे एक स्टूडेंट हूँ, थोड़ा बैकवर्ड एरिया में रहता है तो बहुत सारी सुविधाएँ यहाँ नहीं है। मैं देहरादून में नहीं रहता हूँ कि सारी सुख सुविधाएँ मुझे मिल जाए और इतना पैसा भी नहीं है कि कोई आदमी को रख पक सकूँ मैं अपने साथ कि जो टेक्निकल का काम कर ले। आप समझेंगे, मुझे उम्मीद है। और मिलते हैं एक नेक्स्ट क्लास में। और अगले पास मेरे पास बच गया है फूलों की घाटी, और फूलों की घाटी कंप्लीट हो जाएगा तो हमारे नेशनल पार्क्स कंप्लीट हो जाएंगे। और नई क्लासेस में हम पढ़ेंगे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तब तक आप रिवाइज करिएगा। धन्यवाद।